दूसी देख रहे हो सांच टीवी न्यूस पोर्टल स्थांत सिमाज वलो मर्न बर्थ थे भी बैटके 96 नौजवान दी बिना शर्थ रहाई दी मंग किती गई अते रविदास मंदर उसे स्थांते दोबारा बनाओं दी मंग किती गई जिस्ते बीते दिने सुप्रीम कूट वलो चंदर शेखर अजाद समेथ 99 जाननू रहा करदता गया अते रहा हुंदे आही आज जला नमाज शेयर दे पंड़ परोमजारा विके सथित डेरा एकसवाट संत बाबा मिला राम जी विके नत मस्त कहोंड चंदर शेखर अजाद साथिया समेथ पुझे जिते डेरे दे मुख सेवादा अते शिरी गुरू रविदास साथू संपरदाई सुसैटी पंजाब दे परदान संत कुलवां तराम परोमजारा अते संगत बनो पीम आरमी दे मेंबरा दा परमा सवाग्द किता गया इस मौके चंदर शेखर अजाद ने समुझे परदर्शन कारियां दा तै दिलों तनवाद किता थे कहा के संगर्शा ना लही जतना हासल कितियां जा सकतियां हन जे में के दिली तुकलकाबाद साथको रवदास महाराजी दा मंदर जो तोड़या गया सगा उदे करके बखवाख स्थामा बलो तारम करते समाजक ते राजनीत के संस्थामा दे बलो बड़े पदर दे पटेस्ट किता गया सगा 21 अगस्त नू जड़ा पटेस्ट होया सी ओस विले 96 नौजवान साथे जड़े जेल दी बेच उननानू बंद कर दता गया सगा जना दी अगवाई कार रहे से के ओस विले चंदर शेखर अजाज जी जड़े संस्थापक ने पीम आर्मी दे आज परोम जारा दे डेरा 187 बबा मिला राम जी दे बेच पहुंचे ने उनना दा सभागत किता गया है सांत कुलबांत राम जी जो सादू संपर्दाइच दे परदा आने पंजाब दे और पूरी समुची संगत जड़िया इते एकटी होई है सभागत कार दे बास दे पीम आर्मी दे संस्थापक चंदर शेखर अजाज जी दा ते आओ मिल दे आँ उनना नू कांची टीवी दे समुचे मद्यम दे रही अजी संकत दे रूबरू करांगे सभागता जी तो आज पंजाब दे बेच इस डेरे दे बेच और ते के मेरे हाथ वाट जेल जातरा दा सफर के में उत्थे जड़े नौजवान से गी उनना दे होसले के में दे बलांद सेगे जी समाज 21 सारी को इकठा हुआ था और खुशी की बात यह है कि यही हमारे महापुर्सों का सपना था चाहिए बाबा साब हो चाहिए साब काशी नाम हो चाहिए संचरवन सद्गूर रविदास जे महाराज भगवान वालमे के महाराज जो कि यह समाज जो है इकठा हुआ और अपने दिखारों की लड़ाय ले तो एक अच्छा समय जो है दो महीने कुछ दिन का जो है जेल में मीता है जो तुकलकाबाद रविदास मंदर तोड़ा गया है उसके लिए सरकार की नियत कैसी लगती आपको देखिए मैं असपस रूप से तो कह दूँ कि जिस तरह से सरकार की तरफ से ओफर दिये गए पहली बार कोट में की 200 का जमीन हम लोग दे रहे हैं 200 वर्ग मीटर फिर दुबारा जो तारिक पर का गए 400 वर्ग मीटर दे रहे हैं वो जमीन हमारी जमीन है क्योंकि वो सत्गुर जी के नाम पे चड़ी भी है कागजो में तो हमारी जमीन को सरकार हमें कैसे दे सकती है तो उससी सरकार की नियत पे खोट है एक तरफ जहां राम मंदिर के लिए इतने लंबे समय सुनवाई चल रहे है वहीं जो है संसिर्णोमेंट सद्गूर अविदास जी महाराज जो दली समाज के जो है विस्व गुरू है कुल गुरू है और पूरी दुनिया में लगबख 40 कोट से जादा उनके अन्यवाई है तो उनकी भावनाओं के साथ इस तरह खिलवार किया जा रहा है ये गलत अगर वास्तिक्ता में सरकार की नियत में खोट नी तो पूरी जमीन जो है वो हमें सोपे और वो अपनी गलती स्विकार करे जिस तरह से पिछली बार जो उनके अधिकारियों ने क्योंकि सुप्रीम कोट ने भी स्विकार किया कि उनसे गलती हुई जी तो इसलिए सुप्रीम कोट जो है अब आज उसके फेवर में खड़ा लोगों के मुकदमे में भी जो है वो खतम किये गए तो सरकार अगर वास्तिक्ता में है इतेसी है और वो आस्था को जो है समझती है जन भावनाओं को समझती है तो उनको उस पूरी जमीन जो है पता चला कि उस समय जब सत्कोर अबदास महाराजी का समा था उस समय सत्कोर अबदास महाराजी को क्रीव सासो कनाल जमीन जड़ी उस समय के सकंदर लोदी जो राजा थी उन लोगों ने दी थी लेकिन जहां का जो अब राजा है ये लोग शीनना चाहते हैं इसके बारे में क्या कहना चाते हैं और समाज को क्या कहना चाते हैं आप लोग जो आराम से बहुत आज वह लोगों ने शंगर्च किया है लेकिन फिर भी बहुत सारा समाज बहुत संगर्च में शामल नहीं हुआ उनको क्या संदिश देना चाते हैं देखिए सबसे पहले जैसे आपने बता कि कि वो जमीन जो है सिकंदर लोदी दुवारा सद्पूर जी दी गई ठी और सद्वावीद होके उन्हों ने तो हमारे लिए तो सुठी नो हूर रहे तो एतियासिक उसका कि एकंड जो है उस धरति का हमारे लिए जो है वह वह होती एतियासिक जयुक्यान की है जमिन हो सकती है हमारे लिए द्रह नाझ मुस्त ली है हमारी आस्था केंद्र केंदर इस पर intéressant कुई इसी हैं कि सरकार पूरी जमिन में हमtal हो heat है तो मेरे हिसाब से यह ani जरूरी है लेकिन जो लोग कि संगर्ष में वह हैं देखिए क्योंकि ये कमजोर वर के लोग हैं आर्थी ग्रूप से संपन नहीं हैं फिर भी लगबख पान साथ लाख लोग जो हैं बहुत जल्दी कि कॉल पर जो है थोड़े समय कॉल पर पहुंचे थे तो ये भी एक उसे समाज की बड़ी ताकत हैं लेकिन जो लोग घर रहे थे मैं उनसे चांगा कि दुबारा कभी भी समाज का कोई संगर्स हो तो वो उसमें घर से बार जरूर निकले क्योंकि हमारे जो महापूर्स हैं हमारे जो रहबर है साब काशिनाम कहा करते थे कि अगर आप संसद में विधान सभाव में भूमत में नहीं तो आप सड़कों भूमत रहें आप हमेशा सड़कों पर बाहर निकल के आएं और सरकार को ये बताएं कि आपके अधिकारों के परती जो है सरकार खिलवार नहीं करती तो मैं लोगों से यह फील करूँ है कि जब भी समान समान की लड़ाई कोई बात है तो वो इसमें अपनी भागेदार जरूर निश्चित करें हमारे सादू संस्थाओ का या कोई भी किसी हमारे संत्स FL करें तो उस पर जाकर जरूरism भूमिकादा करें और समाज के एकतका जो है एक बड़ा जो मैसिज पूरी दुनिया में जाता जैसे कि तरह और वो जाना चाहिए जैसे अभी थोड़ा जमीन देने की वाद़ किया था सरकार ने जैसे पहले पता चला था का 200 जो गज है ओ देने का वाद़ किया था बाद में चार सो का वादा किया ऐसा कुछ पता चला था और उस पे दस शर्तें भी लगाई गई थी जिसके लगता था कि ये जमीन हमारी आने वाली नहीं है उसके बारे में क्या बोलना चाहते है जैसे जो शर्तों में आता है कि सरकार की कमेटी बनेगी वहाँ दूआ नहीं क किया जा सकता वहां कठ नहीं किया सकता ऐसी जो दस शर्ते थी उसके बारे में क्या बोलना चाहते है अब देखिए मैं इतना ही बोलना चाहता हूं कि मैं परसोर विया हुआ था मैंने एक वादा किया था समाथ से कि जब तक उस सारे भाई जो है नहीं चूटेंगे तब तक मैं जेल से भार नहीं है तो जब मुकदमे वापिस हो सब लोग चूटे तब मैं जेल से भार रहा और आज मैं इसलिए जो है आते ही घर जाए बगैर पहले पंजाब के लिए मैंने रुख किया क्योंकि पंजाब का एक बहुत बड़ा संगर्स रहा पंजाब के लोगों ने बहुत सबसे ज़ादा बार बचल का इसा लिया हर्याना के लोगों ने भी अर्याना के पच्पल लोग बनते हैं तो मैं अपने जो है जो इस धरम के सादू संत महापुरू से मैं उनसे यही पूछने के लिए आए कि उन्होंने क्या तेकि है क्योंकि मैं 400 गज़ पर सहमत नहीं हूँ मैं तो वो पूरी जो धरोवर है क्योंकि बाबा साब के सविधान ने हमें अपने अधिकार रुख सुक्षा का अधिकार दिया तो वो पूरी जमीन जो है वो अतियसिक धरोवर वापस आता हूँ तो मैं तो गुरुवर से आधिस लेना है कि उनके आख क्या रुख इसी के लिए जो है संदकुलबंतराम जी जो है स्वादे संप्रस दाइस सुसाटी के जो परदान है उनके पात जो आया था मैं आशिरवाद लेने और ये पूछने की गुरुजी का क्या दे सो मुझे बताना ह sacrific मैं ये लडाई जो है सारे स्वार्त से उपर उठका है क्योंकि ये लडाई जो है संघज जो है वो सद्गुर्जी के लिए है जैसे बाबा फादिरान गोड्टर अम्बेड कार जी ने स्ञाब के संगर से भारत का सविधान लिखा गया और सुम्झ जओ अधिकार उन्हें ने दी पूरिया से हमारे लोगों नब dużo पढ़ाई नहीं है हमारे लोगों आने जाना इनिके मारmost जिस समाज में पैदा हुए उनके उस समाज के परती भी उनकी कुछ जिम्मेदारी है और उनकी जिम्मेदारी है ये भी है कि बहुत सारे मापुटसों ने हमारे लिए किया है आज अगर हमारे तन पे कपड़े हैं और अगर आज हम यहां खड़े हैं गुरु घर में खड़े हैं तो इसके लिए भी बाबा साब ने और हमारे मापुटसों ने कड़ा संगर्स किया है बहुत सारे अपमान जेने तो वो थे तो हम हैं तो हमें भी अपनी आने वाले पीडियो को कुछ ना कुछ दे के जाना है ऐसा ना हो कि कल हमारे आने वाली पीडिया जो है हमें कायर कहें डरपोक कहें और कहें कि वो लोग जो हैं अबसरवादी थे उन्होंने अपने लिए समाज के लिए आने वाली पीडियो के लिए कुछ नहीं किया तो मैं अपनी जो जिम्मेदारी समझता हूं मुझे लगता है कि यह जो बोज है महापुर्सों के अंदोलन का महापुर्सों के त्याक का बलिदान का वो बोज लेके मैं मरनानी चाहता हूं होसला फजाई दे रहेंने उन्हानु शावाच दे रहेंने तांके ओन आले समय देवेच भी इस तरीक के देना अले जड़ा संगार्च चालदार होई महाराज जी की अज अशीरवाद देना चाने हो तुसी संगतानु जय गुर्देव तन गुर्देव जय पीम जय पार्त जो सहेवे कमाल जगते पिता मातांता सत्गुरुदा हमारे जे संदर मंदर नू मनुबादी सरकारा बलुटाया गया सी उस दे स्वंद बेचे बहुत ही रोस मिजारे होए पूरे पंजाब नी कहसा दे पूरे बाल तक और उस तो बाद जो इकी तरीकनु जांतर मंतर ते प्रोगराम रख्या थे उस दे बेचे भी कई जय ने जिदा सांसमाई ने सरकार दे मगर लाकी उनने वो रामविला ग्राउन दे मेचता है कालिया से वो भी साठे बिना दस से बुछे उस तो बाद जो साठे शंगार्शों होया साठे नौजवान ने उत्ते गुरुका अर्मत्था डिकन गया है उनने इननृ नहों किसे नू रेलवे स्टेशन तो मले चक कया किसे नू मेट्रो स्टेशन तो चक के इननर देच्चिया ज्यादा तरह मले बाला के इननो अंदर के डाकिया और ओधा जड़ा सामने माला आई गया या वे सरकारा जड़ी आपक सब्रीन कोड़ने मान लिया वे जो भी कह रहा है सारी ही कह रहा है कि इन्हाने कोई शंगा अर्चनी किता वो जो माला तोड़ पान कार्ण बाले वो सरकार दे अपने गुंडे सगे सट्री था गुर। गुरी आउऑ, अबंपने और वो जोंगे जो माला फ्रीन कार्ण बाले उर्चनी माला दे अछिवर पाने लिया वे जो खेली आजा है बात जड़े जाग दे गुरु महारे दे लें लाड़ मेट ले त्यार या साधि चंदर से घड़ी जड़े पारसों वाल जेल दे बिचवाई आया आपड़े परवार नू में नहीं गया इना दे अंदर दर दे अ साधि कौम दा समाज दा गुरु जी दा और मान सनमान दे जी लड़ाई नि कर उच्छा गड़ाई ना इंदर प्रिटी कल करके या एक गुरु को जी करके या पर सारे आद फार्चबान दा सारे जाने इना दे मौनटे ना मौनटा जोड़ के चलिये और इनन दा डीरा साहिब विखे आउन ते दास अपने बलो और डीरा साहिब बल आज चंदर शिखाई जी देरा संत वाबा मेला राम जी परोमिजारा विक्या आए चंदर शिक कर देरा संत वाबा मेला रामी जी परोमिजारा विक्यार आए उस स्माज भर आइड में, युक्ते-परबाइनी प्राव नीं कर दे, जो जाके बंदेने, हो जासे समाज़ दे आणकी जो देदा, जो मंधर आएगया, उस थे स्वान जो एक शिंगर्श होया, एकी तरीक नो ओदे बैच जो श्यान में साड़े समाज दे हीरे, जेल दे बैच गया, उना नू जातक जेल नो वार नी आया, जातक उना दे जो कीते हो चुटे मकादमे, मौके दे मनुवा दे चुटियां सरकारा ने, उना दे जो कीते सी मकादमे ज जाते बाफस नी होए, जात तक चंद शिक जी जेल चुबार नी आये, जद अजो कल जेल चुबार आये ने, और अंदे सारी हो पंजाब दी तरती थे, जो डेरा संत बबाबा मेला राम जी दा पर उमियारे दे बैच जाया, संत बबाबा कल लौनत राम जी नो नो मेंन वा सब्सक्राइब करो, आपना यूटूब चैनल सांच टीवी